पहाड़ की बेटी का अंतिम संस्कार आज होना था, आज उसको अंतिम विदाई देनी थी, लेकिन प्रोविजनल पोस्टमार्टम रिपोर्ट से परिवार और बाकी इलाके के लोग संतुष्ट नहीं है, इसीलिए परिवार की मांग और साथ ही साथ उनके साथ जो इलाके के लोग हैं वो भी खड़े हैं कि फाइनल पोस्टमार्टम रिपोर्ट आनी चाहिए, उसके बाद ही बेटी को अंतिम संस्कार जो है उन, उसका किया जाएगा। और यहाँ पर मैं मौर्शी के बाहर मौजूद हूँ श्रीनगर में, जहाँ पर जो बेटी का शव है वो रखा हुआ है और मौर्शी के बाहर आप देख सकते हैं यहाँ पर हलचल काफी तेज है। हलचल इसलिए है क्योंकि यहाँ पर जो इलाके के लोग हैं वो जुटना शुरू हो गए हैं, लगातार लोग यहाँ पर पहुंच रहे हैं। हालांकि परिवार से फिलहाल यहाँ पर कोई मौजूद नहीं है और इस वक्त यहाँ पर जिला अध्यक्ष कांग्रेस विनोद जी भी मौजूद हैं जो कि काफी देर से यहाँ मौजूद हैं। सर, मुझे ये बताइए कि आप लोग भी यहाँ पहुंचे हैं, समर्थन तो दे रहे हैं, लेकिन इस मामले पर राजनीति नहीं, इंसाफ होना चाहिए।
देखिए, ऐसा है कि कल पौड़ी गढ़वाल में जो है एक महाजुलूस निकला था। जब ये सारी बातें सामने आई कि इस लड़की के साथ किस तरह का कृत्य हुआ, तो उसके बाद सारे सामाजिक संगठन हो गए, व्यापारी बंधु हो गए, हमारा सारा पौड़ी मार्केट, मैं ये कह सकता हूँ कि हजारों की संख्या में कल पौड़ी में जुलूस निकला था। और हम लोगों ने प्रशासन से मांग की है, विज्ञापन भी दिया है मुख्यमंत्री जी को, और जिस ज्ञापन में हम लोगों ने साफ किया है कि तीन दिन के अंदर अगर हमें इस घटना की अगर पता ना चले कि मतलब किस तरह का ये हुआ, या आरोपियों को किस तरह की सजा मिलने वाली है, तो तीन दिन के बाद ये एक जन सैलाब सड़कों पर उतरेगा और उसकी सारी जवाबदारी शासन प्रशासन की होगी। हम लोगों ने साफ तौर पर कल, क्योंकि जो है पौड़ी में डीएम भी वहां पर मौजूद नहीं थे और पौड़ी के स्थानीय विधायक सांसद जी वहां पर मौजूद नहीं थे, जिसपे पौड़ी की जनता में बहुत रोष था। तो हम लोगों ने ये कहा है कि अगर तीन दिन के अंदर जब एसडीएम साहब को हमने ज्ञापन दिया तो उन लोगों ने यही हमें आश्वासन दिया कि तीन दिन में हम लोग कुछ ना कुछ कार्रवाई करके आप लोगों को बताते हैं। तो
फिलहाल अंतिम विदाई नहीं दी जा रही है बेटी को, फाइनल पोस्टमार्टम रिपोर्ट की मांग परिवार कर रहा है। किस तरह से इस पूरी चीज को आप देखते हैं, आप लोग की क्या मांग है?
देखो, फाइनल पोस्टमार्टम रिपोर्ट तो मिलनी ही चाहिए, क्योंकि ये फाइनल पोस्टमार्टम रिपोर्ट जब मिलेगी तभी पता चलेगा उस लड़की के साथ वास्तव में हुआ क्या है। क्योंकि अभी तक तो सिर्फ लोग आइडिया लगा रहे हैं कि भाई ये हुआ होगा वो हुआ होगा, लेकिन हम लोग ये कहना चाहते हैं कि वास्तव में पता चले कि उस पहाड़ की बेटी के साथ हुआ क्या है। है ये, ये जब उसको नाले में फेंका गया तो ये बताया जा रहा है कि उसके दांत टूटे हुए थे। तो हम ये जानना चाहते हैं कि उस पहाड़ की बेटी के साथ इन लोगों ने क्या किया है, और ये पता चलना बहुत जरूरी है, क्योंकि इससे ये पता चलेगा कि पहले भी इस रिजॉर्ट में इस तरह के कृत्य हुए होंगे। और ये बताया जाता है कि कोई प्रियंका नाम की लड़की भी वहां से गायब हुई थी, तो वो साक्ष्य भी जुटाए जा सकते हैं।
देखिए, कई सारी यहाँ पर चीजें और थ्योरीज सामने आ रही हैं, ये भी सामने आ रहा है कि कई और चीजें भी उस रिसोर्ट में हुई हैं, इसीलिए लोगों की मांग है कि क्या कुछ हुआ था उसके लिए प्रशासन सख्ती बरते और जो फाइनली जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है उसको भी जल्द से जल्द सार्वजनिक करे। मुझे सर ये बताइए कि आप लोग मांग लगातार कर रहे हैं, पूरा इलाका परिवार के साथ खड़ा हुआ है, बहुत सारी ऐसी बच्चियां होती हैं जो घर से जाती हैं काम के लिए, इस तरह से घटनाएं होती हैं, उसके लिए प्रशासन से क्या कुछ कहेंगे, सरकार से क्या कुछ मांगा?
सरकार से ये कहना चाहता हूँ कि आप बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का नारा लेकर चलते हैं, तो क्या बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ आप लोगों का ये नारा नहीं होना चाहिए कि बेटी को संरक्षण दो?
भाई पहाड़ की बेटी अगर कहीं पर किसी लड़के को आप 20-22 साल की उम्र में कहीं भी भेज दीजिए तो लड़के का कोई इतनी ज़्यादा परवाह नहीं करता कि लड़का किसी भी हालत में रह लेगा। लेकिन अगर किसी बेटी को आप अगर इंटर क्लासेस के बाद या ग्रेजुएशन करने के बाद कहीं बाहर भेजते हैं, जब अपने ही राज्य में वो सुरक्षित नहीं है, बाहर से आप क्या उम्मीद लगा सकते हैं? तो मेरा ये कहने का मतलब है, इस पहाड़ में उत्तराखंड हमने इसलिए मांग की थी कि एक शांत स्वतंत्र वातावरण में हम लोग रह सकें। ये देवभूमि नाम दिया था, ये देवभूमि में हम लोग सुरक्षित रह सकें। लेकिन आज अगर इस देवभूमि में इस तरह के राक्षस आ चुके हैं तो उनके लिए सरकार को क्या करना चाहिए? सरकार को इस बारे में गंभीरता से सोचना होगा।
यहाँ पर प्रशासन के ऊपर सवाल खड़े कर रहे हैं लोग। साफ तौर से ये Congress प्रेसिडेंट हैं विनोद जिले के, उनका साफ तौर से कहना है कि यहाँ पर सरकार को भी सख्त कार्रवाई के लिए आ, कहना चाहिए और प्रशासन को यहाँ पर सख्त एक्शन जो है वो लेना चाहिए। उत्तराखंड की बेटी को इंसाफ मिलना चाहिए और इलाके में जिस तरह का एक माहौल बन गया है उसको शांति या फिर यहाँ पर शांति तभी होगी जब बेटी को इंसाफ मिलेगा। कैमरा पर्सन रवीश पांडे के साथ मध्य एबीपी न्यूज, श्रीनगर, उत्तराखंड।